हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त Ashish कुमार। आज हम बताएंगे आपको करंट को कैसे मेजर करना है, किस वेरिएबल पर कितने, जैसे कि हम करंट को किस टाइम पे कैसे फिक्स करते हैं और वेरिएबल रेजिस्टेंस से हम करंट को कैसे मेजर कर सकते हैं और कैसे हम अपने रीडिंग को ले सकते हैं। अगर हम किसी भी प्रैक्टिकल में नोट करते हैं तो देखिए यहाँ पे जो ये रेंज होता है ये पूरा मल्टीमीटर के अलग अलग पॉइंट पे रेंज है, ये करंट का, वोल्टेज का और रेजिस्टेंस जैसे कि रजिस्टर का भी होता है। सबसे पहले हम देखेंगे जो करंट होता है कैसे हम सर्किट को कनेक्ट करेंगे, उसे हमको जानना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि जब भी हम जो पॉजिटिव है हमारा बैटरी का, उसको हम एक रजिस्टर या जिसे हम कह सकते हैं वेरिएबल रजिस्टर है, उसमें हम क्या करेंगे, पॉजिटिव को कनेक्ट करके एक दूसरे टर्मिनल को निकाल कर उसको वोल्टेज के एम्पियर से कनेक्ट कर देंगे और निगेटिव टर्मिनल को डायरेक्ट कॉमन टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे। कॉमन टर्मिनल जो होता है उसमें हम कोई भी वायर कनेक्ट कर सकते हैं, वो एक तरह से निगेटिव होता है। कॉमन टर्मिनल को वेरिएबल रजिस्टर है, उसमें क्या करेंगे हम उसको रोटेट करके हम अपने देखेंगे कि हमारा करंट जो है मैक्सिमम या मिनिमम किस पॉइंट पे हो रहा है और इसको रीडिंग को हम नोट करते रहेंगे। जब भी हमको यूज करना रहता है जैसे कि प्रैक्टिकल में, तो इसी हिसाब से हम यूज करते हैं वोल्टेज और मल्टीमीटर में, जैसे कि क्या रेंज आ रही है, मिलीमीटर में क्या आ रहा है, करंट क्या आ रहा है, वोल्टेज क्या आ रहा है, इसी हिसाब से सब मेजर करेंगे। इसमें देख रहे हैं सिर्फ हम करंट मेजर कर रहे हैं, जैसे कि जो हमारा बैटरी है उसके हिसाब से कितना करंट आ रहा है, कितने ओम का, जैसे कि इस जो दस किलो ओम का रजिस्टर है उसमें हम देख रहे हैं कि जब भी हम वेरी करा रहे हैं, जैसे कि जब भी हम उसको रोटेट कर रहे हैं तो हमारा रजिस्टर जो है वो कितना करंट दे रहा है, ये हमारा मेजर कर रहा है। इसी हिसाब से देखेंगे कि जब भी जब भी हम कनेक्ट कर रहे हैं सर्किट को, देखिए कि पॉजिटिव सिरे से जो मिलीमीटर है उसका भी पॉजिटिव सिरा कनेक्ट होना चाहिए, उसके बीच में कोई भी टर्मिनल हो सकता है। इस तरह से हमारी पूरी सर्किट कंप्लीट होती है। जब भी हम कोई भी सर्किट के अगर कनेक्ट करते हैं तो उसको हमको यह ध्यान देना रहता है कि पॉजिटिव सिरा और निगेटिव सिरा जो टर्मिनल होते हैं उसको बहुत ही ध्यानपूर्वक, यानी कि त्रुटि नहीं होनी चाहिए, इसको कनेक्ट करते हैं। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे और भी कोई सर्किट जैसे कि पोटेंशियोमीटर कैसे डिफरेंस होगा कैसे नहीं। ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।